Hello and welcome to DigitalCADD Solutions, digital India का डिजिटल गुरु। मैं हूं Miraj Ansari. Welcome to the next exercise. इस सेशन में हम इस एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो देख पा रहे हैं वही पुराना स्टाइल, सर्कल्स लेंगे, फिलेट्स लेंगे, मिरर करेंगे, फिलेट्स लेंगे और हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम एक्सट्रूड करेंगे, ठीक है। तो चलिए मैंने एनएक्स को स्टार्ट कर लिया है। यहाँ से एक नया फाइल ले लेता हूँ, ओके कर देता हूँ। इसका part number nine and then okay. Sketch में जाऊँगा, यहाँ से कोई भी प्लेन ले लो एंड then okay कर दो। सबसे पहली बात, आपको दो सर्कल लेना चाहिए, एक ये और दूसरा ये। यहाँ से आप हमेशा इसको ऑफ रखिए, ज़्यादा बेहतर रहेगा। मिडिल माउस, मिडिल माउस, मैं दोनों सर्कल को सेलेक्ट करूँगा। यहाँ डाउन एरो पे क्लिक करना है और मिरर कर्व में जाना है। फिर से सेंटर ले लेता हूँ, सेलेक्ट कीजिए एंड then okay कीजिए। बाकी का क्या काम करना है आप ज़रा गौर से देखिए क्या करना है। तो सबसे पहले मैं डायमेंशन डालता हूँ सब में। इसका रेडियस है पंद्रह, ठीक है, रेडियस इसका पंद्रह रेडियस, इसका दस रेडियस, मतलब बीस और तीस डायमीटर का हमें लेना पड़ेगा। तो यहाँ से आप डाल सकते हो, ये लेता हूँ थर्टी, ठीक है, और यहाँ पर गया मैं ट्वेंटी, डबल क्लिक कर देंगे, हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से ओके क्लोज कर देता हूँ। ये देख लीजिए हमारा थर्टी एंड ट्वेंटी डायमीटर का आ चुका है। टोटल इसका डिस्टेंस देख लीजिए फिफ्टी का है, टोटल फिफ्टी का है, मतलब यहाँ से इसके सेंटर से इसके सेंटर तक डिस्टेंस हमारा फिफ्टी का होगा, ओके। और क्योंकि ये एट्टी है टोटल, तो आप यहाँ सेंटर से फोर्टी ले सकते हो, फोर्टी क्लोज कर देते हैं। और एक साइड कंप्लीट करने के बाद हम टोटल, अ, sketch को दूसरे साइड में मिरर कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर यहाँ से हम देखते हैं थर्टी थर्टी एम एम का फिलेट है। आप ये फिलेट ले लो, मैं रेडियस वगैरह, अ, नहीं डालता अभी, है ना, बस इसको सेलेक्ट करता हूँ। इसको सेलेक्ट किया, ठीक ठाक जा रहा है। अभी रेडियस डालेंगे थर्टी और इंटर कर दो, एक काम हो गया। फिर आप इसको सेलेक्ट करो और इसको सेलेक्ट करो, इसको फ्लिप करना है, इस बटन पे क्लिक करना होगा, रेडियस डालेंगे थर्टी, इंटर कर दीजिए, three zero thirty enter, middle mouse करके। ये देख लीजिए हमारा काम हुआ कंप्लीट। अभी हमें क्या करना है, सबको इसे ड्रैग करके सिलेक्ट करना है और डाउन एरो पे जाना है, यहाँ पर जाना है, mirror curve, select centre line and then X axis and then okay to it. काम हो गया हमारा पूरा। उसके बाद यहाँ पर भी थर्टी एम एम का रेडियस लेना है। So let's apply fillet, select this circle and this circle. सही सलामत है, आप थर्टी डालो इधर और इंटर कर दो। फिर इधर से भी वही करूँगा, इसको सेलेक्ट करेंगे देन इसको सेलेक्ट करेंगे। उल्टा चाहिए तो आप इस बटन पे क्लिक करो एंड हमारा काम हो जाएगा।
रेडियस थर्टी डाल दो। ये कुछ ज़्यादा ही अंदर चला गया, सो हमें ज़रा केयरफुल रहना है। Okay, now flip the direction and I think ये हमारा ठीक ठाक है, थर्टी के आसपास। इंटर कर दो। फिर से अंदर चला गया। तो सबसे अच्छा आप इसको मिरर भी कर सकते हो, एक बार और ट्राई कर लेता हूँ। सेलेक्ट, सेलेक्ट, यहाँ से फ्लिप करेंगे, रेडियस हमारा थर्टी, इंटर, काम हो गया। देख लो, बी केयरफुल, इधर उधर जाए तो हम एक बार दो बार ले सकते हैं। और ये हमारा sketch फुल्ली डिफाइन दिखा रहा है, फुल्ली कंस्टेंट दिखा रहा है और हमारा काम हो गया है। आप चाहें तो ये बीच का लाइन ट्रिम कर सकते हो, टी इज़ द शॉर्टकट. इसको हटा देंगे, इसको हटा देंगे। ये देखिए, क्योंकि मैंने मिरर किया था इसलिए नीचे वाला ऑटोमेटिकली ट्रिम हो गया। क्लोज कर देता हूँ। Sketch is still fully constraint. यहाँ से हम फिनिश sketch करते हैं और चलिए हम एक्सट्रूजन लेते हैं। ठीक, इस रीजन को सिलेक्ट करूँगा, इस रीजन को सिलेक्ट करूँगा। आप चाहें तो यहाँ से सिमेट्रिक कर सकते हैं, दस बाय दस का, एंड then apply. इसको लेता हूँ, इस बार मैं पाँच डाल दिया, एंटर किया, सॉरी फाइव पॉइंट नहीं, फाइव इंटर, एंड then इसको सिमेट्रिक वैल्यू कर देते हैं, देन ओके कर दीजिए। एंड इस तरह से हमारा ये काम हुआ कंप्लीट। बाद में आप sketch को हाइड कर दीजिए, सेलेक्ट करके आप इसको हाइड कर दीजिए। ये रहा हमारा। अभी ये ब्लॉक और ये ब्लॉक सब अलग-अलग हैं, तो आपको यूनाइट करना चाहिए। इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर बाद में इसको, फिर बाद में इसको, ओके। तो ये हमारा पांचवा एक्सरसाइज कंप्लीट होता है। ठीक है, इस तरह का काम करने से आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। अब चलिए हम ज़रा सारे शार्प एजेस को ज़रा फिलेट अप्लाई कर देते हैं। Point five is already taken, then okay. और इस तरह से हमने इसका भी पूरा शार्प एज फिलेट कर दिया। अब यहाँ पे आपको जाना है, थ्री डॉट आने का इंतज़ार करना है, देन क्लिक करना है, देन सॉलिड बॉडी लेना है, कलर चेंज कर देंगे। किस तरह का कलर चाहिए आप डिसाइड कीजिए, आपकी मर्जी है ये। Then okay, then okay. यहाँ से व्यू में जाता हूँ, यहाँ से ट्रू शेडिंग में, और ये आपका देखिए कितना खूबसूरत पार्ट बन के तैयार हो चुका है। तो मैं, मेरा ये कहना है कि भाई sketch में आपको पूरी तरह से कॉन्फिडेंट होना पड़ेगा, तब जाके हम थ्री डी modeling में अच्छे से एक्यूरेसी के साथ काम कर सकते हैं। नहीं तो क्या है, sketch हिल जाएगा तो हमारा थ्री डी ऑब्जेक्ट भी हिल जाएगा, याद रखिए। तो थ्री डी ऑब्जेक्ट को परफेक्ट करने के लिए हमें sketch को परफेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं हमेशा से बिलीव करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा काम करने में, है ना, आपको भी ज़्यादा से ज़्यादा काम कराता हूँ और मैं खुद भी ज़्यादा से ज़्यादा काम करता हूँ। ठीक है, हमारे पास फांकी मारने वाली कोई बात नहीं है, ना ही मेरे लिए ना ही आपके लिए। ओके, चलिए, आई होप ये एक्सरसाइज भी आपको समझ में आई होगी। ठीक है, आपके मेल में ये असाइनमेंट्स पहुंच चुके होंगे। ठीक है, तो आप उसमें ज़रा चेक कीजिए किधर है असाइनमेंट और खोल के प्रैक्टिस कीजिए। दिक्कत आने पर मुझे कॉल कीजिए। इसको आप कंट्रोल एस प्रेस करके सेव कीजिए एंड देन ओके कीजिए। और इस तरह से हमारा ये सेशन होता है फिनिश। मिलते हैं फिर अगले एक्सरसाइज के साथ अगले सेशन में। Thank you for this session, thanks for joining DigitalCADD Solutions. Bye bye, good day and take care.